हालो गाइज वेलकम बैक टू आवर चनल तो भाई लोग कैसे हो यार सो गाइज आज हम लोग बात करने वाले हैं एक अपडेट के बारे में गाइज जो शायद आप लोगन अपडेट कर लिया होका गेमफों और कल एक अपडेट तो मैंने आपको वीडियो अप्लोड कर दी अगर वो अपडेट नहीं देखा तो आई बटन चेक कर रहा है मैं लगा दूंगा वह बटन पर अपडेट दूसरा अपडेट गाइज थोड़ा सा मतलब बताने में जी लग रहा है बट सही नहीं है बट यह होना था एक दिन तो यहां पर कुछ मोडिफिकेशन होया कुछ जो कि में टंपरेरी वनेस मिल रखे दे टंपरेरी वनेस विल बी मोडिफाइड फ्रॉम अक्टूबर फरस्ट थरस्टे को गाई सब मोडिफाइब जाएगा और सबसे पहली चीज क्या मोडिफाइब होने वाली गई वो सुन लो एक बार हैच डिस्टेंस जो थापना इनसेंस जो था अपना जो की एफेक्टिव था इनसेंस का टाइमिंग वही रहेगा 60 मिनिट्स बट इनसेंस की जो एफेक्टिवन से गाईस वह सरफ जबी काम करेगी जब आप इनसेंस चला की वाक करोगे गईस क्योंकि पोकिवन को चाहता है कि अब आप लोग हैल्थ पर द्यान दे हैल्थ फोकस करें बहुत दिनों के गर में लिटे लिटे अब टाइम में कुछ करनेगा ठीक है उसके बादेगाई जो आपको बड़ी मेहनत कर रहा था भाग भाग के गिफ्ट लेके आ रहा था वह गाईस अब कम हो जाएगा मतलब इतना कम जाएगा कि दिन में एक इसा इसरा एक चेंजाने वाला गय सक जो गिफ्ट है वह आपको Pocky Stop Spin करने पे मिलेगा ज्यादा चांस है Pocky One Spin करने पर अब बोल दिया एक आप तारिक से सब्सक्राइब बात करते हैं हम लोग का यह लैग गुद्नीज यह कि लैग चला गया नो विक सिगनल नो विक कनेक्शन इस दियर तो मैं टीम में थोड़ा चिंजिस कर लिया है मैंने और इस टीम से गाइस आप विश्वास नहीं करोगे मैंने कल रात तीन सेट जीते हैं यह रिकर्ड गया ता इसमाने पहला सट में हार गया बाकी चार जीत गया इससे पहले में पांच जीता इसके बाद वाले मैं रिकॉर्डिंग ने कि उसमें ही सोफ़ेव के और वह चार जीत आपके तो वो क्यों होआँ था जो मुंझे नहीं बता बटत बहुत सारी गलताların की कि मैंने तो यहां पर लेपरास लेने के पीछे रिजन क्या गई सबसे पहली बात है वाई लेपरास तो लेपरास एक बल्की पोकिमोन है जैसे कि मैंने का था एक वीड़ो गना रखी अगर आपने नहीं देखिए आपको रैंक कैसे अप करनी है गो बेटल में गाई तो उसके यहां पर लेपरास और जो कि मतलब मेरा ओपनिंग पोकिमोन भी है जैसे आपनिंग रखने का पिछ रिजन यह गाइस क्यूंकि हमको पता है क्या वोकिमोन है तो किस ग्रेटिना इन लोगों के लिए बढ़िया फोकिमोन है इस पर मैं लाइट अलाइट चास्टिम यूज नहीं कर रहा है उसके बुचरी जैनिया कि इसकी इतनी अच्छी नहीं है बट हमारे पास एक हंड्रेट आइवी का भी लेपरास है जो कि मिल गया वाई तुम लोग की दया भावना से मिल गया तो वह जो लेपरास है उसको हम लोग कभी करेंगे में अगले के अगले सीजन गम उसको भी पावर अफ करेंगे और कल राद मैंने फिर कांट कर दिया गया सारी स्टार्ट मैंने कल दिन बर में 50 प्लस 56,000 स्टार्ट मैंने कर ली थी गया और राद में मैंने सारी कि सारी लेपरास को दे दिए गया जी बिल्कुल से तो अभी आप देखते जाओं मैच ब फरक नहीं पढ़ रहा उसको बट सामने वाले पोकेमोन की घड़िया घड़ी हो रही है वह शायद दोनों शील्ड यूस करने वाला है जात मुझे यादे कि वह दोनों शील्ड यूस कर लेगा इस टीम को लेने से मुझे फैदा यह हुगा कि मतलब मुझे पहले से ही पता ह है तीनों को तीनों अगेले ग्रेटिंगाने प्रिलें गाइस और बहुत सारे मैच ऐसे भी हैं जो की मतलब लैपरास ने किये और कोवेलियन तो मतलब कि शर्मा जी का लड़का क्या कर सकते हैं तो बहुत कोवेलियन सर्वगुन संपन्न है कि बहुत यह टैलेंटिट पोक्यूमान है इसको मतलब लोगों ने अंडर्रेटिट कर रखा है इसको को यूज नहीं करता सबसे बड़ा पॉस्टिव पॉइंट कोवेलियन का यही कि लोग यूज नहीं कर रहे हैं कोवेलियन की वीकनेस क्या फायर और फाइटिंग यह दो सब्सक्राइब तो ग्राउंड अटैक भी थोड़ा सही नहीं रहेगा स्लिमनेट आदिया बागी स्वामपट के लिए तो अपना गिराटिना काफी है और वह वह किस दिन काम आया गिराटिना भी क्यों मतलब बैठा है तो ऐसा नहीं कि मतलब भाई तो कोवेलियन अगर सब सब्सक्राइब तो आप लोग कमेंट कर देना अभी गाइस देखों यह मैच में कोवेलियन हम लोगा नहीं बिचा रखा था स्लिम लोग जीद गया है नहीं तो गूड एफट लिखे आ था तो अभी हम लोग चलते हैं फटावर्स हैं मुझे पता नहीं कितने रिकॉर्ड क हैं इस पाल में आपको यह बता रहा हो कि मैं रेंक ऐट के बहुत पास हो गाइस ट्रट्राज्जो मेने लगातर तीन मैच टीन सैट जीते हैं ना गई जीमें जो थीन सब्सक्राइब बतलब सब्सक्राइब आठ और पाच बारा मैच वह बारा मैच में अनलब वारा ने तेरा तेरा मैच घज बाई चारी जाड़ कर तो ब्लाश्ट बन था इसने मतलब मुझे परिशान किया है कोई एक मैच बता नहीं इस वीडियो में था कि नहीं था मैं अब टो अपडेट पड़ रहा था तो ब्ला ब्लाश्ट बन के लिए मैं शील्ड उस करूंगा मुझे लेपरास को नहीं मारना था मैं सिर्फ ब्लाश्ट बन से डर रहा हूं गया क्योंकि ब्लाश्ट मेरा मतलब कोविलियन तो एक डटके मार देता है और ब्लाश्ट में बड़ा खतन ना गया बहुत अश्कल फ्लेम थ कर रहा है और यह क्रेंच मार रहा है यह जो अटक था इसके लिए मैंने कोविलियन को लेके आएगा अगर इसके पास हैड्रो पंप या फिर वाटर फॉल अटक थोड़ी दिक्कत दो सकती दिए बट यह बहुत मतलब स्वेटेबल रहा गेम के लिए ओपर से इसका अटक ब अब लोगों को पता दूंगा इस जो अपना वीनसर है वीनसर और को विलिंग और वीनसर और अगर गेरटिना की फाइट होती है न तो हमेशा हमारा गेरटिना ही जिदेगा अगर उसके अग्वरेंजी फ्लांट है तो थोड़ा सा मतलब बरावर की टकर हो जाती है बट गि कोवलियन की सिर्फ एक ही दिक्कत है वह मतलब फाइटिंग टाइप पोक्यों काउंटर उंटर अटेक ना होनी चाहिए बागी तो यह लड़का बहुत तगड़ा है तो गाइस अभी यह वाला मैच में जीत गए बाई जीतते हैं बड़ा मजाता है बहुत मजा रहा रहा है अब यह तो आपको स्पीड में दिख रहा है मैंने स्पीड बढ़ा दिये नहीं तो भाई आप लोगी देखते तो पागाल वाते गोलते भी यह इतने ज्यादा मैच सो गाईज मेरी क्याल से क्या टीम रखनी आप कुछ विल ना पावर आप करो सभाट है मैंने वादे ना सगे उल्सकूल पकार संभीट कारि मेरी करने के नहीं। एक लाग स्टार्डस्ट होते ही मतलब मैं कहीं नहीं लगा जे रहा है और यह एक बहुत अच्छी वात है कि आप स्टार्डस्ट को यूस कर रहे हैं बहुत सही जगा यूस कर रहे हैं इन फ्यूचर हम लोग अपना 100% IV वाला लैप्रास को आगे लेके आएंगे बट फिलाल नहीं सो गाइज एंशेन पावा थोड़ा दिक्कत करता है इसलिए बने अटा दिया तो गैज गिराट में लाने का सिर्फ एक रिजन था गाईज क्योंकर टो किसे टो किसे बचाके रखिंग मुझे पता है और यह दिक्कत करिया गाईज बट यह गेम में बंदे ने हार मान लिए और मौन जीर गए गाईज बट दी है साट थेंक्यों वचिंग वॉचिंग वोचिंग मैं ती गाईज बाएज बाएज